हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे dil dosti dance शो के बारे में which is also known as D3। तो D3 का फर्स्ट एपिसोड एयर हुआ था ऑन 11 अप्रैल 2011 एंड अभी ऑलमोस्ट 9 इयर्स हो चुके हैं उस शो के फर्स्ट एपिसोड को एयर होके। तो अभी उस शो का कास्ट कहाँ पे एंड क्या कर रहा है इस बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। पर इससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो welcome to News Bee, please subscribe to the channel and hit that bell icon so that आपको हमारे चैनल के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Starting with first Kunwar Amar, इनका शो पे नाम था रियांश एंड अभी अमर 35 इयर्स के हैं। आफ्टर D3 अमर ने कई डिफरेंट शोज किए जैसे कि नच बलिए 5, डेयर टू डांस, प्यार तूने क्या किया एंड ये है आशिकी। उसके अलावा अमर का ऑन एंड ऑफ चार्ली के साथ रिलेशनशिप रहा। सेकेंड बात करते हैं शक्ति मोहन के बारे में, जिनका शो पे नाम था क्रिया। वो अभी 34 इयर्स की है एंड आफ्टर D3 क्रिया ने कई शोज में गेस्ट अपीयरेंसेस दिए एंड उसके अलावा झलक दिखला जा एंड डांस प्लस जैसे शो का भी हिस्सा रही। Then rowdy Rathore के फेमस सॉन्ग आ रे प्रीतम प्यारे इसमें भी दिखाई दी। थर्ड बात करते हैं Shantanu महेश्वरी के बारे में, जिनका शो पे नाम था स्वयं। Shantanu अभी 29 इयर्स के हैं एंड आफ्टर D3 Shantanu ने ये है आशिकी, ट्विस्ट वाला लव, प्यार तूने क्या किया ऐसे तरह के फिक्शन शोज किए। Then कई रियलिटी शोज भी किए जैसे कि खतरों के खिलाड़ी 8 एंड नच बलिए 9। फोर्थ बात करते हैं sneha कपूर के बारे में, जिनका शो पे नाम था शरान राय प्रकाश। sneha अभी 34 इयर्स की है एंड जब D3 start हुआ था तब ये शरान का रोल प्ले करती थी, बट बाद में उन्होंने शो छोड़ दिया एंड हमें न्यू शरान देखने मिली। sneha ने एज अ कोरियोग्राफर काफ़ी शोज में काम किया। आफ्टर D3 sneha ने ज़्यादा बड़े शोज नहीं किए एंड 2014 में sneha ने लविन के साथ शादी कर ली। लविन वही है जो D3 में शिवम का पार्ट प्ले करते थे। फिफ्थ बात करते हैं मैसेडॉन के बारे में, जिनका शो पे नाम था नीलेश। नीलेश अभी 28 इयर्स के हैं एंड आफ्टर D3 Nilesh ने बिंदास नाच जैसे शोज किए बट ज़्यादा बड़े शोज में नज़र नहीं आए। सिक्स बात करते हैं VRUSHIKA मेहता के बारे में, जिनका शो पे नाम था शरान राय प्रकाश एंड sneha के एग्जिट करने के बाद VRUSHIKA शो पे आई थी। वो अभी 26 इयर्स की है एंड आफ्टर D3 उन्होंने ये है आशिकी, फियर फाइल्स, ट्विस्ट वाला लव, प्यार तूने क्या किया, इश्कबाज, ये तेरी गलियां जैसे शोज किए। VRUSHIKA का रिलेशनशिप की बात की जाए तो सुनने में आया था कि वो उनके को एक्टर Shantanu के साथ रिलेशन में थी जब D3 की शूटिंग हो रही थी। सेवेंथ बात करते हैं प्रतीक के बारे में, जिनका शो पे नाम था विक्रम। वो अभी 30 इयर्स के हैं and after D3 Prateek MIA हो गए, that is missing in action. उन्होंने ज़्यादा कोई बड़े शोज नहीं किए बट ऐसी दीवानगी देखी नहीं कहीं इस शो में वो नजर आए। उनकी गर्लफ्रेंड का नाम सोनल है। एट्थ बात करते हैं प्रियंका सोनी के बारे में, जिनका शो पे नाम था रिन्नी। प्रियंका ने भी D3 के बाद ज़्यादा बड़े शोज नहीं किए। नाइन्थ बात करते हैं अमर के बारे में। अमर 28 इयर्स के हैं एंड आफ्टर D3 वो भी MIA हो गए एंड ज़्यादा किसी शोज में नज़र नहीं आए।
टेंथ बात करते हैं समांता फर्नांडिस के बारे में, जिनका शो पे नाम था सिम्मी। वो अभी 29 इयर्स की है एंड आफ्टर डी थ्री उन्होंने ये है आशिकी, गुमराह एंड मेरे डैड की दुल्हन जैसे शोज किए एंड उनके बॉयफ्रेंड का नाम है जेरेमी। फाइनली बात करते हैं भरत के बारे में। सो भरत भी आफ्टर डी थ्री ज़्यादा शोज में नजर नहीं आए। So that's it for this video. इस वीडियो में हमने सिर्फ वो एक्टर्स को इंक्लूड किया जो dil dosti dance शो के फर्स्ट सीजन के फर्स्ट एपिसोड से थे। एंड VRUSHIKA फर्स्ट एपिसोड में नहीं थी, वो बाद में शो का पार्ट बनी, बट वो शो में one of the lead role थी, इस वजह से उनका नाम भी हमने इस लिस्ट में इंक्लूड किया। सो आप इस बारे में क्या सोचते हैं कि क्या आप डी थ्री शो देखते थे कि नहीं, ये हमें कमेंट सेक्शन में बताइए और आपके डी थ्री के फेवरेट एक्टर का नाम भी हमें बताइए। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.